Hello students, Jai Hind, welcome to Learning Himachal. So guys, जैसे कि आपको पता है कि एक महीने के बाद, यानी कि आप लेकर चलें कि विद इन वन मंथ और विद इन टू मंथ आपका जो है वो HPSCB यानी कि Himachal Pradesh state cooperative bank का असिस्टेंट मैनेजर का एग्जाम हो सकता है। क्योंकि अभी अभी रिसेंटली नोटिफिकेशन आई थी कि आपका जो पैटर्न है वो थोड़ा सा चेंज किया गया है, यानी कि अब आपका प्री का एग्जाम नहीं होगा, सीधा मेंस का एग्जाम होगा। तो जैसे कि आपने ऑलरेडी हमारे पीछे अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको काफ़ी वीडियोस जो है वो इससे रिलेटेड मिल जाएंगी, जिसमें हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में भी डिस्कस किया है, चाहे वो Maths की कंसेप्ट है, चाहे वो जनरल अवेयरनेस है, चाहे वो इंग्लिश है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो इसी के लिए आज जो हम डिस्कस करेंगे वो हम डिस्कस करेंगे डाटा इंटरप्रिटेशन। डाटा इंटरप्रिटेशन आपका one of the most important topic है आपके इस एग्जाम के लिए, क्योंकि अप्रोक्सीमेट 25 क्वेश्चंस जो हैं वो आपके डीआई से आते हैं। 25 क्वेश्चन मतलब एक टॉपिक से 25 क्वेश्चन, तो आप खुद लगा सकते हैं हिसाब की मतलब ये टॉपिक आपका कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब जो डाटा इंटरप्रिटेशन है, देखिए इसमें भी कुछ टाइप्स होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो टेबल चार्ट, टेबुलर डीआई जिसको हम बोलते हैं, दूसरा हमारे पास आता है Pie Chart, तीसरा हमारे पास आता है बार चार्ट, चौथा हमारे पास आता है लाइन चार्ट, ठीक है। तो ये इसके जो है वो चार पॉइंट चार टॉपिक रहते हैं डीआई के अंदर, डाटा इंटरप्रिटेशन के अंदर, जहां से आपके क्वेश्चन आते हैं। और अगर आप देखोगे जो लास्ट पेपर हुआ था 2020 में, चारों से क्वेश्चन आए हैं, और इनफैक्ट एक एक नहीं, दो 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 टेबल, दो दो टेबल का मतलब कि एक टेबल से चार पांच क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो अप्रोक्सीमेट 25 और 25 प्लस क्वेश्चन जो है वो सिर्फ आपके डाटा इंटरप्रिटेशन से आए थे। तो आप खुद हिसाब लगाओ कि कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसी के रिगार्डिंग आज जो है वो हम जो यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और मैं आपको सॉल्व करके बताऊंगा, वो हम Pie Chart सॉल्व करेंगे। इससे आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा और क्वेश्चंस को भी आपको पता चल जाएगा कि कैसे हमने सॉल्व करना है। सिंपल Pie Chart है, ठीक है, इसको मैं बताऊंगा कि किस तरह से आपने रीड करना होता है, ठीक है, और फिर हम जो क्वेश्चंस यहाँ से पूछे हैं उनको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है गाइस। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो जो है वो आपके लिए होने वाली है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी वीडियो है उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि इस बार असिस्टेंट मैनेजर के एग्जाम के लिए मतलब अपीयर होने जा रहे हैं, ठीक है। अब ऑलरेडी जैसे हमारा एक बैच जो है वो चल रहा था असिस्टेंट मैनेजर का, जो कि अब खत्म होने वाला है, ठीक है, विद इन वन वीक जो है वो हमारा बैच खत्म हो जाएगा। तो इसी के रिगार्डिंग हमने जो है अब एक टेस्ट बैच शुरू किया, टेस्ट बैच यानी कि टेस्ट सीरीज। अब क्या होगा कि एक महीने के लिए वन मंथ तक डेली आपको जो है वो डेली बेसिस पे हम आपको टेस्ट देंगे, ठीक है, चाहे और लास्ट के टेन डेज में हम आपको मॉक टेस्ट देंगे यानी कि कंप्लीट टेस्ट। उससे पहले हम जो है वो आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट देंगे, आपका एक अलग ग्रुप बनेगा, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट जो है वो आपको हम डेली देंगे, टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। और फिर वीकली हम टू डेज ऐसे रखेंगे जहां पे हम इन टेस्ट जो भी आपके उस दो तीन दिन में जो टेस्ट हमने आपको दिए उनकी डिस्कशन होगी और रिस्पेक्टिव टीचर अपना अपना सब्जेक्ट जो है वो आपके साथ डिस्कस करेगा।
ठीक है। तो इससे क्या होगा कि इससे एक तो आपकी प्रैक्टिस होगी, क्योंकि आपको पता है कोई भी एग्जाम है अगर आपको वो एग्जाम क्रैक करना है तो आपको प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। देखो knowledge is a good thing, अगर आपको नॉलेज है अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है तो फिर आप एग्जाम क्रैक नहीं कर पाओगे। तो आपको प्रैक्टिस के लिए ही जो है वो हमने ये बैच शुरू किया है उन स्टूडेंट्स के लिए जो शायद पढ़ रहे हैं या अपना पढ़ चुके हैं और वो प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो वो स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ सकते हैं। बाकी जो ऑलरेडी एनरोल्ड स्टूडेंट्स थे, जो हमारे लाइव बैच में थे, जिन्होंने दो महीने हमसे पढ़ा है, वो ऑलरेडी इसमें एनरोल्ड हैं। लेकिन जो न्यू स्टूडेंट्स हैं जो हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं वो आप इस नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और ये नंबर डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, ठीक है। तो I will add you in the group, मैं आपको ग्रुप में ऐड करूंगा और ट्वेंटी सिक्स्थ से यानी कि थर्सडे से जो है ये आपका सिलसिला शुरू हो जाएगा। आपको डेली टेस्ट मिलना शुरू हो जाएंगे सब्जेक्ट वाइज और आपको कंप्लीट टेस्ट भी आपको मिलेगा, ठीक है, मॉक टेस्ट भी आपका इसमें रहेगा। तो ये जो है, और साथ में देखो हमारा इसमें ये सिर्फ ऐसा नहीं कि हमने आपको टेस्ट दे दिया और बस बात खत्म, इसकी डिस्कशन भी होगी। हर एक क्वेश्चन जिसमें आपका डाउट है वो हम क्लियरली सॉल्व कराएंगे और इनफैक्ट पूरे टेस्ट की जो है वो आंसर की भी हम जो है वो आपको डिटेल में सॉल्व कराएंगे, ठीक है। इसके लिए हमारा जूम या गूगल मीट पर जो है वो क्लास रहेगी हफ्ते के दो दिन, दो दो घंटे, ठीक है। और जितने भी आपके प्रीवियस दो तीन दिन के जो भी टेस्ट होंगे उनको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये सारा रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये। तो जितने भी एस्पिरेंट्स हैं जो भी इस एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। अफोर्डेबल बैच है, ठीक है, वेरी अफोर्डेबल बैच। इस पूरे वन मंथ की जो फीस रहेगी जिसमें आपको डेली टेस्ट मिलेंगे, डिस्कशंस होंगी, आपको प्रॉपर गाइडेंस होगी, तो इसकी फीस रहेगी तीन हज़ार। देखो अगर आप सिर्फ टेस्ट भी कहीं से खरीदते हो तो हज़ार से कम आपको टेस्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन हम आपको टेस्ट भी दे रहे हैं, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी दे रहे हैं और उसकी डिस्कशन भी हो रही है। रिस्पेक्टिव टीचर आपको अपने अपने सब्जेक्ट में भी पर्सनली गाइड करेगा, ठीक है। तो ये सारी फैसिलिटी जो है वो आपको देंगे। तो Learning Himachal हमेशा आपके लिए रहा है, जैसे हमने एचएस के लिए किया वैसे एलाइड के लिए, वैसे ही आपके असिस्टेंट मैनेजर के एग्जाम के लिए भी हम जो है वो करेंगे, ठीक है। तो आप अगर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं आप इस नंबर पे जल्दी से जल्दी कॉन्टैक्ट करें, सिर्फ दो दिन बचे हैं, ठीक है। और थर्सडे से जो है वो आपको ये चीज़ें मिलना शुरू हो जाएंगी, ठीक है गाइस। तो चलते हैं अब अपने क्वेश्चंस की तरफ जो आज हमने डिस्कस करने हैं, जो हमारा Pie chart टॉपिक है। देखिए यहाँ पे आपको एक Pie chart दिया है, यहाँ पे देखो Pie chart में जो वैल्यूज दी है वो परसेंटेज में गिवन है। देखो Pie chart में क्या होता है ना, आपका सर्कल है, सर्कल में आपके एंगल्स भी होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि सर्कल 360 डिग्री का होता है, ठीक है। तो मतलब क्या है कि क्वेश्चन यहाँ पे तो परसेंटेज दिया है, लेकिन आपको एंगल भी आ सकता है। एंगल वाला क्वेश्चन भी मैं आपको करवाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, आपको एंगल से रिलेटेड जहां पे आपको परसेंटेज की बजाय एंगल गिवन होगा वो वाला क्वेश्चन भी मैं आपको लेकर आऊंगा, ठीक है। तो अभी आज हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जैसे इस क्वेश्चन के बेसिस पे चार क्वेश्चन है, तो ये आपका एक Pie chart है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको देखो सबसे पहले हम ऊपर पढ़ेंगे study the chart and answer the question, ठीक है। पहले हमको चार्ट को पढ़ना है, फिर हमने जो क्वेश्चंस पूछे हैं उसको सॉल्व करना है। आपको बोला है if the total monthly income of the family is thirty three thousand six fifty. देखो ये जो आपको टोटल इनकम दी है ये आपको बोला है तैंतीस हज़ार छः सौ पचास है एक फैमिली की, और एक्सपेंडिचर ऑफ फैमिली जो है वो यहाँ पे दी है, क्योंकि आप भी खर्चा करते हो, कुछ खर्चा आपके मोबाइल बिल्स क्या होता है, कुछ खर्चा आपका हाउस रेंट का होता है, कुछ आपका खाने पीने का होता है। तो वैसे ही यहाँ पे दिया है कि कुछ एक्सपेंडिचर है एक फैमिली का कि फूड पर जो है उसका 25% लगता है सैलरी का, हाउस रेंट 18% जाता है, entertainment 9%, child education 23%, medical 13%, provident PF यानी कि 12%। तो ये जो है वो खर्चा है, टोटल इनकम 33,650 है। अब आइए रीड कर लिया, अब हम करेंगे इसके क्वेश्चन सॉल्व। क्वेश्चन में अगर हम सबसे पहला देखें तो क्वेश्चन है आपका the house rent per month is. देखो आपको बोला कि हाउस रेंट कितना है, अब यहाँ पे आपको बोला कि हाउस रेंट 18% है ऑफ द टोटल इनकम। तो अगर आपको वैल्यू निकालनी है तो आप क्या करोगे, 18% ऑफ जो भी आपको वैल्यू दी है 33,650, तो 18% ऑफ 33,650 कितना होगा, आप इसकी परसेंटेज सॉल्व करोगे तो 18 बाई हंड्रेड इंटू 33650। अब जब आप इसको सॉल्व करोगे, जीरो से जीरो कैंसिल, ठीक है, 18 into three three six five by ten, तो आपका आंसर आएगा रुपीज़ सिक्स जीरो फाइव सेवन, यानी कि छः हज़ार सत्तावन रुपये, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। यानी कि हाउस रेंट पे मंथली कितना रुपए जा रहे हैं, छः हज़ार सत्तावन रुपये जा रहे हैं, जो कि 18% होता है आपके टोटल मंथली इनकम का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है annual savings in the form of provident fund would be. अब आपको क्या बोला है कि एनुअल सेविंग्स बतानी है कि क्या होंगी। अब देखो, अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। प्रोविडेंट फंड आपका कितना है, 12% कट रहा है, वो ऑलरेडी सेव हो रहा है, लेकिन ये आपको क्या बोला है, 12% कट रहा है एक महीने का, क्योंकि ये मंथली सैलरी है, ईयरली तो नहीं है। लेकिन आपको क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में आपको बोला है annual savings in the form of provident fund. तो एनुअल सेविंग्स यानी कि ईयरली बोला है, और प्रोविडेंट आप फंड आपका कट रहा है 12%, यानी कि 12% ऑफ तैंतीस छह सौ पचास। तो ये क्या हो गया, एक मंथ का आ गया। ठीक है, एक मंथ का आ गया, लेकिन अब आपको एक साल का निकालना है, एक साल में 12 महीने होते हैं, तो आप क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई बाय 12, तो ये किसका आ जाएगा, एक साल का आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, twelve by hundred into three three six five zero into twelve. तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास वैल्यू आएगी rupees forty eight thousand four hundred fifty six, यानी कि आपके इतने रुपीज जो हैं वो एज अ पीएफ सेव हो रहे हैं, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट ऑप्शन रहेगा। क्लियर। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर 3 की, तो क्वेश्चन नंबर 3 है आपका after provident fund deductions and payment of house rent the total monthly income of the family remains. अब आपको क्या बोला है, देखो after provident fund deduction and payment of house rent, यानी कि प्रोविडेंट फंड को भी देकर, मतलब जो आपका पैसा कट गया वो कट गया, और हाउस रेंट के अलावा, मतलब जब आप ये दोनों पे कर देते हो तब आपकी टोटल मंथली इनकम कितनी बचती है फैमिली की। जैसे सपोज करो आपके पास 100 रुपये है, 100 में से 10% आपका कट गया किसी एक चीज़ के लिए, 20% कट गया दूसरी चीज़ के लिए, तो अब आपको बोला कि अब आपके पास रिमेनिंग पैसे कितने बचे। सेम वही है कि अगर आपकी टोटल इनकम 33,650 है, जिसमें से कि आपका प्रोविडेंट फंड भी कट रहा है, आपका हाउस रेंट भी कट रहा है, तो अब आपने बताना है कि कितने परसेंट जो है वो आपके पास पैसे, मतलब कितने अमाउंट ऑफ पैसे जो है वो आपके पास बचे हैं। अब देखो टोटल इनकम 33,650 है, प्रोविडेंट फंड आपका जैसे टेबल चार्ट में दिया है, प्रोविडेंट फंड की वैल्यू क्या दी है बारह परसेंट, यानी कि प्रोविडेंट फंड बारह परसेंट कट रहा है और हाउस रेंट आपको बोला है अठारह परसेंट, यानी कि हाउस रेंट अठारह परसेंट कट रहा है। तो बारह परसेंट और अठारह परसेंट तो लॉस्ट हो गए। टोटल मान लो हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड में से बारह भी गया अठारह भी गया, तो hundred minus twelve minus eighteen, ठीक है, कितना हो गया आपके पास सेवेंटी परसेंट, यानी कि अब आपके पास सिर्फ सत्तर परसेंट बचा है टोटल इनकम का। तो अब क्या करना है आपने सत्तर परसेंट निकालना है टोटल इनकम का, ठीक है। ये आपके पास क्या हो जाएगा रिमेनिंग अमाउंट, तो seventy by hundred into three three six five zero, तो आपके पास कितना रुपये आएगा rupees twenty three thousand five hundred fifty five. तो यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास जो आता है इस Pie chart से related, the total amount per month the family spends on food and entertainment combined together, यानी कि फूड और एंटरटेनमेंट में कंबाइंड कितना पैसा जा रहा है, ठीक है। तो आपने पहले बताना है टोटल अमाउंट तो आपको पता है कि तैंतीस छह सौ पचास है। अब फैमिली जो है वो फूड में कितना परसेंट कर रही है और एंटरटेनमेंट में कितना परसेंट कर रही है वो आपको ये Pie chart बताएगा, ठीक है। तो एंटरटेनमेंट में देखो नाइन परसेंट जा रहा है, फूड में ट्वेंटी फाइव परसेंट जा रहा है, ठीक है। तो यानी कि अगर आपको बताना है कि ये कितने रुपए के इक्वल होता है, कंबाइंड टुगेदर बोला है ना, तो अगर आपके पास जो फूड में जा रहा है, एंटरटेनमेंट में नाइन परसेंट जा रहा है, फूड में पच्चीस परसेंट जा रहा है, तो टोटल कितना परसेंट आपका चला गया नाइन प्लस ट्वेंटी फाइव, यानी कि थर्टी फोर परसेंट तो चला गया। लेकिन अब इसको आपको थर्टी फोर परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो क्या करोगे thirty four percent of total amount यानी कि तैंतीस छः सौ पचास, तो क्या आ जाएगा thirty four by hundred into तैंतीस छः सौ पचास। तो आपके पास कितने रुपीज़ होंगे जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास बचेंगे eleven thousand four hundred forty one, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो ये आपका Pie chart का था, ठीक है। अब देखो Pie chart के जो ये क्वेश्चंस हैं, ये तो परसेंटेज वाला Pie chart था, लेकिन आपको यहाँ पे एंगल्स भी बोल सकते हैं। तो नेक्स्ट मैं आपको लेकर आऊंगा कि एंगल्स वाले क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व किया जाए, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी देखो अगर आपको अच्छे से डेली प्रैक्टिस करनी है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बैच आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल रहेगा। यहाँ से ही इस प्रैक्टिस बैच से जो है लगभग आप ज़्यादा नहीं तो दो ढाई हज़ार क्वेश्चन जो है वो एक महीने में सॉल्व करोगे। तो देखो जब आप दो हज़ार क्वेश्चन Assistan Manager exam के लिए सॉल्व करोगे तो मतलब आपकी जो तैयारी है वो एकदम पीक पे चली जाएगी, ठीक है। क्योंकि हम इसको डिस्कस भी करेंगे, डिस्कस करेंगे आपको कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी बताएंगे, ठीक है, शॉर्ट ट्रिक्स बताएंगे वो आपके एग्जाम में काम आएगी। और क्या पता इन 2000 क्वेश्चन में से ही आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए, है ना। क्योंकि हम तो यहाँ पे पूरा सिलेबस करेंगे कवर, यहाँ पे एचपीजी के भी होगी, इंग्लिश भी होगी, मैथ भी होगा, रीजनिंग भी होगा, बैंकिंग अवेयरनेस भी होगी, कंप्यूटर एप्टीट्यूड भी होगा, है ना। हर एक टॉपिक के जो है वो आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है।
ठीक है गाइस, तो ये रहा आपका आज का वीडियो। ठीक है, बाकी अगर आप ये ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। You only have two days left. ठीक है, तो लिमिटेड अमाउंट ऑफ सीट है, क्योंकि हमें हर एक बच्चे को जो है पर्सनली भी गाइड करना होता है, तो हम लिमिटेड स्टूडेंट्स को ही एनरोल करते हैं। बारह बच्चे ऑलरेडी हो चुके हैं, तो आप दस सीटें समझ लो कि और बची हैं, तो अगर आप जितना जल्दी हो सके आप हमें कॉन्टैक्ट करें, तो फिर हम जो है वो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर से जो है वो ये सिलसिला शुरू हो जाएगा। ठीक है गाइस, बाकी आपको कुछ और वीडियो इंपॉर्टेंट लेकर आएंगे हम इससे रिलेटेड। तब तक के लिए thank you, Jai Hind and wish you very all the best. Jai Hind.